Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में वर्षा के बारे में जानेंगे कि ये कैसे होती है और ये कितने प्रकार के होते हैं। सो let us start. वर्षा संघनन की प्रक्रिया के द्वारा होती है। जब पृथ्वी की सतह से पानी भाप बनकर ऊपर उठता है और ठंडी होकर पानी की बूंदों के रूप में धरती पर गिरती है तो उसे वर्षा कहते हैं। अब जानते हैं संघनन किसे कहते हैं। जब सूरज का प्रकाश पानी पर पड़ता है, जिससे वहाँ के वातावरण का तापमान अधिक होता है, जिस कारण पानी वाष्पित होकर ऊपर उठता है और बादल का रूप ले लेता है। और जब ये बादल ठंडे होकर पानी की बूंदों के रूप में धरती पर गिरने लगते हैं, इस पूरी प्रक्रिया को संघनन या जल चक्र कहते हैं। अब जानते हैं वर्षा कितने प्रकार के होते हैं। वर्षा मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं: संवहनीय वर्षा, पर्वतीय वर्षा और चक्रवातीय वर्षा। संवहनीय वर्षा समुद्री क्षेत्रों में जब पानी सूर्य के प्रकाश से वाष्पित होकर बादल के रूप में निर्मित होते हैं और बादल हवाओं द्वारा प्रवाहित होकर स्थलीय भाग में वर्षा करते हैं तो उन्हें संवहनीय वर्षा कहते हैं। पर्वतीय वर्षा जब वाष्प से भरे बादल हवाओं के साथ प्रवाहित होने लगते हैं और जब इन बादलों के रास्ते में पर्वतों की रुकावट आने पर इन बादलों को ऊपर उठना पड़ता है, जिससे पर्वतों के ऊपर जमे बर्फ के प्रभाव से हवा फैलकर ठंडी हो जाती है, जिससे वर्षा होने लगती है। विश्व के अधिकतर भागों में इसी प्रकार की वर्षा होती है। चक्रवातीय वर्षा इस प्रकार की वर्षा गर्म और ठंडी हवाओं के आपस में मिलने से होती है, क्योंकि जब हल्की गर्म वायु ऊपर उठती है तथा भारी ठंडी वायु नीचे रहती है और ऊपर उठने वाली हवा ठंडी होकर वर्षा करने लगती है। ये हमेशा समुद्री क्षेत्रों में होते हैं और समुद्री क्षेत्रों से होते हुए स्थलीय क्षेत्रों में वर्षा करते हैं। अब जानते हैं वर्षा कैसे मापी जाती है। किसी स्थान पर कितनी वर्षा हुई है इसे मापने के लिए वर्षा मापी का प्रयोग किया जाता है। इसे एक निश्चित समय में तथा निश्चित स्थान पर वर्षा के पानी में रखकर बरसात की मात्रा को मापा जाता है। वर्षा मापी कई तरह के होते हैं। वर्षा अधिकतर इंच या सेंटीमीटर में मापे जाते हैं। तो ये थी वर्षा से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट बातें। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.